Dear students, welcome to online class. This is your science lecture for class 6. Here we will discuss first chapter, that is food and where does it come from. In this chapter our learning objectives learning objectives will be need of food यानी भोजन की आवश्यकता, सोर्सेस ऑफ फूड यानी भोजन के स्रोत, फूड हैबिट्स ऑफ एनिमल्स यानी पशुओं में खाने की आदतें या जानवरों में खाने की आदतें, स्कैवेंजर्स एंड डिकम्पोजर्स जो भोजन के खोजी होते हैं और डिकम्पोजर्स होते हैं उनके बारे में डिस्कस करना है हमें। फूड चेन यानी कि भोजन की जो चेन होती है उसके बारे में हमको डिस्कस करना है। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। देखिए थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ मैं इसको, मेरे ख्याल से अब आपको साफ दिख रहा होगा। चलिए, all living organisms need food to live and grow यानी जो भी जीव जंतु होते हैं या जीवित ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उन्हें जीवित रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है तथा अपने ग्रोथ के लिए। Food is one of our basic needs यानी हमारी एक आधारभूत आवश्यकता होती है। भोजन क्या है? हमारी एक आधारभूत आवश्यकता होती है। टू परफॉर्म और टू do any work यानी कोई भी काम करने के लिए भोजन की ज़रूरत होती है। We need energy, this energy comes from the food that we eat यानी कि हमें कोई भी काम करने के लिए एक ऊर्जा, एक एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और वो एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है? It comes from the food यानी वो हमें भोजन से प्राप्त होती है जिसे हम खाते हैं। Food is any substance that is used as a source of nourishment by an organism यानी भोजन क्या होता है? एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो used as the source of nourishment by organism यानी किसी जीव जंतु द्वारा वह एक पोषण के स्रोत के रूप में यूज किया जाता है, उसे हम बोलते हैं भोजन। भोजन की आवश्यकता क्यों होती है? What is the need of food? Food helps us in various ways यानी भोजन क्या हमें कई तरीके से हमारी हेल्प करता है। तो क्या क्या तरीके हैं वो देख लेते हैं एक बार। फूड प्रोवाइड अस एनर्जी यानी भोजन हमें ऊर्जा प्रदान करता है, हमें एनर्जी देता है। We need energy for different movements like running, walking, playing और वो एनर्जी क्या है, हमें कई मूवमेंट्स में हमें उसकी ज़रूरत पड़ती है। जैसे रनिंग, दौड़ने में बहुत देर तक अगर आप दौड़ो देखा होगा थकान हो जाती है, उसके बाद फिर आपको फूड चाहिए, एनर्जी चाहिए आपको। वॉकिंग चलने के लिए, प्लेइंग खेलने के लिए, ठीक है। तो इन सारी चीज़ें में हमें क्या है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है जो कि हमें भोजन से मिलती है। Food provides the material for growth यानी कि शरीर की वृद्धि के लिए भी हमें फूड की ज़रूरत होती है। If we do not take balance diet, अगर हम बैलेंस या संतुलित आहार नहीं लेंगे, we can not remain healthy, तो हम स्वस्थ नहीं रह सकते।
Food enables our body to fight diseases and protect us from infection. यानी फूड क्या करता है, वो हमारी बॉडी को एक प्रोटेक्शन देता है जिससे हम डिजीज यानी बीमारी से लड़ सकें and protect us from infection, और अपने आप को हम इन्फेक्शन से बचा सकें। तो इसमें फूड हमारी हेल्प करता है। Food enables the body to repair and replace it its worn out tissues, यानी जो उसके टिश्यूज़ जो, अ, डिसेबल हो जाते हैं उनको इनेबल करने के लिए भी फूड हमें हेल्प करता है। ठीक है, नेक्स्ट है the substances present in the food, the substances present in the food that provide the nourishment essential for the growth and maintenance of body are called nutrients. Nutrients क्या होते हैं? एक सबस्टेंसेस होते हैं जो भोजन में पाए जाते हैं that provide the nourishment essential for growth, यानी वो ग्रोथ के लिए ज़रूरी पोषण हमें प्रोवाइड करते हैं, तो उनको हम बोलते हैं पोषक तत्व। न्यूट्रिएंट्स को क्या बोला जाता है हिंदी में? पोषक तत्व। अब बात करते हैं सोर्सेस ऑफ फूड की, यानी फूड के सोर्स क्या हैं। देखिए सोर्सेस ऑफ फूड यानी do you know where our food comes from, यानी क्या आपको पता है हमारा भोजन कहाँ से आता है? तो बात कर लेते हैं कहाँ से आता है। A large variety of food is available in different forms, यानी कि कई प्रकार का, बहुत सारे वैरायटी का भोजन अवेलेबल है वो, अ, डिफरेंट फॉर्म्स में, अलग-अलग प्रकार में। These food items come from plants and animals, ये जो फूड आइटम होते हैं ये कहाँ से मिलते हैं हमें? प्लांट्स से यानी पेड़ पौधों से, एंड एनिमल से और जीव जंतुओं से। तो फूड फ्रॉम प्लांट्स यानी पेड़, पेड़ पौधों से हमें किस प्रकार से भोजन मिलता है उसके बारे में बात करते हैं। Most of our food comes from the plants, यानी जो ज़्यादातर भोजन होता है हमारा वो कहाँ से आता है? प्लांट से। Plants provide us different types of food, यानी वो हमें बहुत प्रकार का भोजन प्रोवाइड करते हैं, विभिन्न प्रकार का, सच एज सेरल्स यानी अनाज, फ्रूट्स यानी फल, वेजिटेबल्स साग सब्जियाँ, पल्सेस यानी दालें और स्पाइसेस यानी मसाले। ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिलती हैं? पेड़ पौधों से। Different parts of plant provide us different types of food, यानी पेड़ पौधों के अलग-अलग हिस्से से हमें अलग-अलग प्रकार का भोजन मिलता है। द फॉलोइंग फिगर, जो नीचे एक डायग्राम दिया जा रहा है, shows the different parts of the plant which provides us the food, यानी वो एक पौधे के अलग-अलग पार्ट्स को दिखा रहा है जहाँ से हमें भोजन मिलता है। तो देखिए फिगर में क्या दिखाया गया आपको, ये एक प्लांट है, ये जो ग्रीन कलर में है ये इसकी लीव्स हैं, उसका रेड कलर में इसके फ्रूट्स दिखाए गए हैं, फ्लावर्स हैं, येलो कलर दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, ये इसके फ्लावर्स हैं और ये इसका स्टेम है जो ज़मीन के बाहर होता है जिसको तना बोला जाता है। ज़मीन के अंदर जो पार्ट होता है उसको हम रूट कहते हैं, तो ये रूट है। ये एक प्लांट के डिफरेंट पार्ट हैं जिनको हम अलग-अलग तरीके से यूज़ करते हैं, राइट। तो चलिए आगे बात करते हैं रूट्स की। रूट्स क्या होती हैं उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं।
The underground part of the plant, यानी ज़मीन के अंदर जो पौधे का हिस्सा होता है, is called root. उसको हम क्या कहते हैं? रूट यानी कि जड़ बोलते हैं। Roots of plant like radish, turnip, carrot etcetera are eaten raw और कुक्ड, यानी जो रेडिश होता है, टर्निप होता है, कैरेट होता है, उसकी जो रूट्स होती हैं उनको या तो हम कच्चा खाते हैं या फिर उसको पका के खा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको दिया जा रहा है कैरेट, गाजर, रेडिश, मूली, टर्निप मीन्स ये क्या होता है? सम। स्टेम्स, स्टेम्स क्या होता है? जिसको तना बोला जाता है। A stem is the main long thin part, यानी ये मुख्य भाग होता है पौधे का जो कि पतला होता है और लंबा भी होता है। Of a plant above the ground, और ये जमीन के ऊपर होता है। It is a link between the plants root, leaves and flowers, यानी एक लिंक होता है पौधे की जड़, उसकी पत्ती और उसके फूलों के बीच में, फूलों और फलों के बीच में। Stems of certain plants are eaten, यानी बहुत सारे पौधों के जो स्टेम होते हैं, तने होते हैं, वो खाए जाते हैं। For example the stem of sugar cane plant is eaten. Sugar cane plant जो होता है यानी गन्ना जो होता है, उसका जो स्टेम होता है, तना जो होता है, वो खाया जाता है। यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल दिए जा रहे हैं जिनके हम स्टेम को यूज़ करते हैं। Certain plants have underground stems that we eat, यानी कुछ पौधे ऐसे भी होते हैं जिनका स्टेम जो होता है वो ज़मीन के अंदर होता है, जो तना होता है, और उसको हम खाते हैं। जैसे शुगर केन तो क्या हो गया, इसका जो स्टेम होता है वो ज़मीन के ऊपर होता है, जिसको हम खाने में यूज़ में लाते हैं। पोटैटो, आलू जो होते हैं, तो आलू भी क्या एक स्टेम का ही एक टाइप होता है, ठीक है, और ये ज़मीन के अंदर होता है जिसको हम भोजन के रूप में प्रयोग करते हैं। ऑनियन, प्याज जो होती है वो भी क्या एक स्टेम है और वो ज़मीन के अंदर मिलता है हमें, करेक्ट। आगे देखिए, लीव्स क्या होती हैं? Leaves are called the kitchen of the plants because they prepare food for the plant, यानी जो पत्तियां होती हैं इनको पौधों का रसोईघर कहा जाता है। रसोईघर क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये पूरे पौधे के लिए भोजन तैयार करने का काम करती हैं, और घर में जहाँ भोजन बनता है उसको क्या बोला जाता है? रसोई। तो इसीलिए पत्तियों को पौधों का रसोईघर कहा जाता है, correct. Some leaves are eaten by us, कुछ पत्तियां हमारे द्वारा खाई भी जाती हैं। A few of them are spinach, lettuce, coriander and mint, यानी उनमें से कुछ के एग्जाम्पल आपको दिए जा रहे हैं। कोरिएंडर देखिए ये वाला, स्पेनिच यहाँ डायग्राम भी दिया जा रहा है, और लेट्यूस, ठीक है। तो ये कुछ लीव्स होती हैं जिनको हम खाते हैं। अब फ्लावर्स की बात कर लेते हैं। फ्लावर क्या होता है? Flower is the reproductive part of the plant, यानी ये प्रजनन अंग होता है जहाँ से दोबारा दूसरा पौधा बनता है फ्लावर्स के through. Flowers of certain plants like cauliflower, broccoli, broccoli etcetera are also eaten by us. कुछ प्लांट्स होते हैं जिनके फ्लावर्स जैसे कॉलीफ्लावर हो गया, ब्रोकली हो गया, ये जो है वो हमारे द्वारा खाए जाते हैं। The flowers of certain plants yields spices, यानी कुछ पौधों के जो फ्लावर्स होते हैं उनसे मसाले बनाए जाते हैं। The clove is obtained from the flowers of syzygium plants, यानी जो क्लोव्स होती है, लौंग जो होती है वो सीजियम प्लांट्स के फ्लावर से मिलती है हमें। तो देखिए इनके कुछ डायग्राम दिए जा रहे हैं आपको यहाँ पे।
ये ब्रोकली जो ग्रीन कलर की कॉलीफ्लावर जैसी होती है उसको ब्रोकली बोला जाता है। ये कॉलीफ्लावर है और ये क्लोव्स लौंग जिसे बोलते हैं। Fruits and vegetables, fruits are the part of the plant which their seed are select are enclosed. यानी फ्रूट क्या होता है, प्लांट का ऐसा पार्ट होता है जिसमें उसके जो बीज होते हैं वो उसके अंदर कवर्ड होते हैं, right. A lot of fruits and vegetables are also eaten by us. बहुत सारे जो फ्रूट्स होते हैं, बहुत सारे जो वेजिटेबल्स होती हैं उन्हें भी हम खाते हैं। For example apple, banana, tomato, peas, और उनके कुछ डायग्राम भी आपको दिए जा रहे हैं। देखिए एप्पल फ्रूट है, banana, mango, cherries, peas, cucumber, tomato and bottle gourd, ठीक है। तो ये बहुत सारे क्या हैं, वेजिटेबल्स हैं और फ्रूट्स हैं जिनको हम खाते हैं, करेक्ट। नेक्स्ट सीड्स की बात कर लेते हैं। A seed has baby plant in it, यानी सीड में क्या होता है, उसके अंदर छोटा पौधा होता है, वहीं से पौधे का दोबारा जन्म होता है। And grows into new plants. Seed क्या होता है, वो नए प्लांट में दोबारा से फिर कन्वर्ट हो जाता है। Gram, peas, wheats, बीज, बीन्स etcetera are seed eaten by us. ये कुछ ऐसे सीड्स हैं जिनको हम खाते हैं। Cumin seeds, pepper and cardamom that we eat are, uh, as spices are also seed from different plant. यानी क्यूमिन सीड जो होते हैं, पेपर जो होता है, कार्डामम जो होता है, ये कुछ ऐसे सीड्स हैं जिनको हम स्पाइस की तरह यानी मसाले की तरह हम यूज़ करते हैं। यहाँ पे देखिए उनके डायग्राम दिए जा रहे हैं, यहाँ से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये क्या है, वीट गेहूँ, पीस यानी मटर, ये क्या है, बीन्स हैं, राजमा, और ये क्या है, कार्डामम यानी कि इलायची। तो ये कुछ ऐसे सीड्स हैं जिनको हम खाने में प्रयोग में लाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आगे, ये तो हो गया था फूड्स फ्रॉम, अ, प्लांट्स, यानी प्लांट से हमें किस किस पार्ट से कैसे कैसे भोजन मिलता है। अब बात करते हैं फूड्स फ्रॉम एनिमल, यानी जानवरों से हमें भोजन कैसे मिलता है, ठीक है। देखिए like plants animal also provide us a large variety of food, यानी पौधों की तरह जानवर भी या जंतु, जीव जंतु भी हमें लार्ज वैरायटी ऑफ फूड यानी कई प्रकार का भोजन देते हैं। Various food produces like milk, egg, meat, honey, जैसे दूध हो गया, अंडे हो गए, मीट मांस हो गया और शहद हो गया। ये भी हमें कहाँ से मिलता है, एनिमल से। और एनिमल प्रोडक्ट्स, इनको एनिमल ही तो बनाते हैं, यानी उन्हीं से हमें ये प्राप्त होता है। Milk and milk products, milk is a complete food, milk क्या है, अपने आप में कंप्लीट फूड है। It is obtained from animals like cow and buffalo, goat etcetera, यानी ये हमें कहाँ से मिलता है, गाय, भैंस या बकरी से मिलता है। These animals are called milk yielding और मिल्क एनि-, मिल्च एनिमल्स। <clears throat> इनको हम क्या बोलते हैं, दुधारू पशु, जो दूध देने वाले पशु होते हैं, ठीक है। इनसे हमें भोजन, अ, दूध मिलता है और दूध अपने आप में पूरा भोजन होता है, यानी आप पूरे भोजन की जगह सिर्फ दूध पी लोगे तो उससे भी आपको बहुत प्रकार के न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो मिल जाते हैं। इसलिए बच्चों पे प्रेशर भी डाला जाता है कि वो दूध ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ, ठीक है बच्चों, आपको दूध ज़्यादा पीना चाहिए।
देखिए काउ, गोट और बफेलो, ये क्या है, जहाँ से हमें मिल्क प्रोडक्ट मिलते हैं, ठीक है, या जहाँ से हमें मिल्क मिलता है उससे फिर मिल्क मिल्क प्रोडक्ट बनाए जाते हैं बहुत सारे। Products made from milk are known as dairy product. दूध से जो प्रोडक्ट बनते हैं उनको डेयरी प्रोडक्ट बोला जाता है। Some common dairy products are discussed below, यानी कुछ डेयरी प्रोडक्ट के बारे में नीचे डिस्कशन दिया जा रहा है, ठीक है। तो उसमें कौन कौन है उसकी बात कर लेते हैं एक बार। देखिए पनीर हो गया, जिसको कॉटेज चीज़ बोला जाता है। Common method of making paneer includes adding, आज मैं आपको पनीर बनाना भी बता रहा हूँ, देख लेना और आप पनीर बना सकते हो उससे। Common method for of making paneer includes adding lemon juice और विनेगर टू मिल्क, यानी दूध में नींबू या विनेगर जो होता है वो मिलाना होता है। Then the liquid portion of milk is drained off, और उसमें से जो पानी वाला हिस्सा होता है वो क्या होता है, वो अलग हो जाता है। एंड द सॉलिड पार्ट, और जो उसका सॉलिड पार्ट होता है दूध का, फॉर्म्स पनीर, और उसमें से क्या पनीर बन जाता है। तो बहुत आसान तरीका है, दूध में आपको नींबू का रस डालना है या विनेगर डालना है तो उससे दूध फट जाएगा, उसमें से दूध को, अ, रिफाइन करके पानी को अलग निकाल देंगे और बाकी जो बचा हुआ हिस्सा होगा उसको पनीर बोला जाता है, ठीक है। This process is called curdling, इसको कर्डलिंग बोला जाता है, पनीर बनाने की जो विधि होती है। चीज़, क्रीम, बटर, घी, curd etcetera are various products that are prepared from milk. ये सारी चीज़ें, चीज़ हो गया, क्रीम हो गया, बटर हो गया, घी हो गया, दही हो गया, ये सब हमें कहाँ से मिलते हैं, दूध से, राइट। और अगला एनिमल फूड क्या है, meat. Meat refers to the muscles and other part of animals body that people eat, यानी ये क्या होता है, किसी एनिमल्स की मसल्स होती हैं, उसके बॉडी के अलग पार्ट होते हैं जिसको पीपल जो है वो ईट करते हैं, लोग जो है वो उसको खाते हैं। Meat of animal like goat, chicken, fish etcetera is commonly eaten, यानी जो ज़्यादातर भोजन के रूप में प्रयोग में किया जाता है वो क्या होता है, बकरी का मांस, चिकन यानी मुर्गी का मांस और मछली का मांस, इसको ज़्यादातर प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है। यहाँ देखिए आपको मिल्क प्रोडक्ट के बारे में बताया जा रहा है, क्या क्या मिल्क प्रोडक्ट बनाए जा सकते हैं। तो ये देखो मिल्क, यहाँ से मिल्क से पनीर बन सकता है, मिल्क से बटर बन सकता है, मिल्क से घी बन सकता है, मिल्क से चीज़ बनेगा, मिल्क से क्रीम बन जाएगी, मिल्क से कर्ड बन जाएगी। तो देखो इसीलिए क्या होता है, मिल्क को हम कंप्लीट फूड बोलते हैं, यानी दूध में अकेले बहुत सारी चीज़ें बनाने की क्षमता होती है। देखिए animals can not prepare their own food, they depend on plants and other animals for food, यानी एनिमल्स जो होते हैं वो अपना भोजन खुद नहीं बना पाते, उन्हें भोजन बनाने के लिए दूसरे एनिमल्स पर डिपेंड रहना पड़ता है, ठीक है। यहाँ देखिए कुछ आपको एनिमल फूड के बारे में बताया जा रहा है। Egg, hen's egg is the most common bird egg eaten in the world, यानी कि ये हेंस एग क्या है, जो मुर्गी के अंडे होते हैं वो पक्षियों में, पक्षियों के अंडों में सबसे ज़्यादा खाए जाने वाले, अ, भोज्य पदार्थ होता है। Some people also eat eggs of duck and goose, यानी कुछ लोग क्या करते हैं वो और अलग पक्षियों के अंडे भी खाते हैं। हनी, शहद, honey is produced by honey bee from the nectar of flowers, यानी ये क्या करते हैं, जो हनी बी जो होती हैं, मधुमक्खियाँ होती हैं, वो फूलों से रस लेकर वो हनी प्रोड्यूस करती हैं। Honey bees collect honey in hives, यानी वो अपने छत्तों में इसको इकट्ठा रखती हैं। Honey is a sweet food and is also used in medicine. ये क्या एक मीठा भोजन होता है और जो दवाइयों के काम भी आता है। यहाँ डायग्राम दिया गया आपको मीट, एग और ये हनी, राइट। नेक्स्ट देखिए फूड हैबिट्स ऑफ एनिमल्स। चलिए इसको मैं नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूंगा, आज के लिए इतना सफिशियंट है। अब यहाँ तक आपको एक छोटी सी वर्कशीट दी जाएगी, उसको आप कंप्लीट कर लेना और इसको ध्यान से पढ़ लेना, बहुत अच्छे तरीके से समझाया है, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। चलिए धन्यवाद।